नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो कुछ स्पेशल होने वाली है। जी हाँ, आज हम पापा की परियों का खास एपिसोड लेकर आए हैं। और इस एपिसोड का नाम है वो स्त्री है। कुछ भी कर सकती है। यकीन नहीं आता तो वीडियो को पूरा देखिए। जिसके बाद चैनल पर आपको इंट्रस्टिंग और मसेदार फैक्ट्स की वीडियो आपको समय अनुसार मिलती रहेगी। चलिए, शुरुआत करते हैं इस मौतरमा से। ये युवती अपनी स्कूटी से कहीं जा रही होती है, तो रास्ते में इन्हें इनकी दोस्त मिल जाती है। तो ये बिना कुछ सोचे समझे सलक के बीचों बीच अपनी स्कूटी को पाक कर देती है। वास्तव में इनकी दिलेरी की दाद देनी पड़ेगी। और जब बस वहां से गुजर रही होती है, तो ड्राइवर ने भी बस को साइट से निकाल लेना बहतर समझा। यही नहीं, जब य अब मैं तो यही कहूंगा कि इनमें इनकी कोई गलती नहीं है। क्यों दोस्तो मैं सही कह रहाँ ना। दोस्तो गलती से कोई आपको एक बार मार दे तो शायद आप उसको माफ कर देंगे, लेकिन वो आपको दो बारा मारे तो शायद आपको घुसा जरूर आएगा। अब आप सोचेंगे कि हम आपको ऐसा क्यों कह रहे है। आप जरा इस वीडियो को देखिए। इसमें ये स्त्री सडक पर चल रहे इस अधेर उम्र के व्यक्ति को पीछे से बिना किसी कारण टक्कर मार देती है। शक्स को चोट नहीं आने पर वो बिना कुछ कहे चल देता है। लेकिन लगता है इस स्त्री का इतने में मन नहीं भरा, वो फेड़ से उसी व्यक्ति को जोड़दार टक्कर मार देती है। अब ये देखकर आपको हसी और आश्चर्य दोनों आया होगा, पर क्या करें? स्त्री है, कुछ भी कर सकती है। कि आखिर उसने नोजल पर तूगा क्यों था? आपने एक अनार सौ बिमार वाली कहावत तो सुनी होगी, लेकिन क्या आपने एक अनार से पांच को घायल होते देखा है? नहीं, तो ये देखें, कैसे इस स्त्री के सामने आते ही पांच लोग एक के बाद एक घायल हो गए? खेर, आपको ये वीडियो देखकर हसी जलूर आई होगी, अब तो आप मान गए होंगे ना, कि इस्त्री कुछ भी कर सकती है? कहते हैं, बड़ी से बड़ी चीज का डटकर सामना करना चाहिए, लेकिन इस स्त्री ने इस बात को कुछ ज्यादा ही गंभीर ले लिया, और बस के सामने जाकर खड़ी हो गई, अब उसने ऐसा क्यों किया, ये अभी तक समझ नहीं आया, लेकिन हमें इतना पता है, कि वो स् कर मार दी, अब क्या ही कहने इनके? और इनोंने सलक के गुमाओं पर मुड़ना उचित ही नहीं समझा, और सीधे नाले में जागिरी, ये देखकर लगता है कि सलक बनाने वाले को सलक सीधी बनानी चाहिए थी, ताकि ये महतरमा च्छती ग्रस्त नहीं होती, अब ज़रा इस वीडियो पर नज़र डालो, इसमे इन इस तरी के अलावा कोई और ऐसे आशिरवाद नहीं ले सकता, क्यों? सही कहाना मैंने अब इस युफ्ती को देखिए, कैसे ये सीधे चलते चलते साइड में खड़ी बाइक को टक कर मार देती है इसे देखकर ये लगता है कि ये उसकी एक्स की बाइक होगी, जिससे वो बदला ले रही होंगी क्या आपको छोटी से छोटी जगा में से बाइक को निकालना आता है? अगर नहीं, तो इनको देखिए और सीखिए, कैसे ये स्तरी छोटी सी जगा में भी स्कूटी को निकाल लेती है और नामुम्किन जगा में भी गारी को पार्क कर देती हैं, है ना, गजब की कला अब ज़रा इस प्रो राइडर से मिलिये कैसे इन्होंने इस महिला ट्रैफिक पुलिस को दोडा दिया और तो और उससे बहस भी करने लग गई जैसे मानों कि इसमें ट्रैफिक पुलिस की ही गलती है लेकिन उनकी स्कूटी चलाने की कला बड़ी ही कमाल की है क्या आप स्कूटी को एक ही जगा पर गोल गोल गुमा सकते हैं अगर नहीं तो मिलिए एक और प्रो राइडर से देखिए कैसे ये स्कूटी को गोल गोल सडक पर गुमा रही है मुझे तो लगता है कि इन्हें रेसिंग में भी भाग लेना चाहिए अब ज़राइ समझदार युफ्ती को देखिए ये मौतरमा सडक किनारे अपनी स्कूटी को खड़ी करती है तो चोर इनके पर्स को चीन कर भाग जाते हैं उसके बाद ये लड़की उनके पीछे भागने लग जाती है लेकिन ये क्या स्कूटी से पीछा करने की बजाए लड़की पैदल ही भाग रही है अरे यार क्या आपको बाइक और खुद को जाडियों में चुपाना आता है अगर नहीं तो इन से सीखिए है ना मज़ेदार आइडिया और अब इस वीडियो में देखिए कि कैसे इस लड़की को अरजुन की तरह सामने से आती हुई बाइक ही दिखी और सीधा उसी में ठोक दिया वाह इन महतरमा को सड़क पर खाली जगा शायद दिखी ही नहीं अब जड़ा इस स्त्री का Extraordinary riding स्किल्स को देखिए पूरा रास्ता खाली है लेकिन इसी डब्बे को साईड में करके इन्हें जाना है और अगर इन्हें ये डब्बा हटाना ही था तो उतर कर हटा सकती थी ना लेकिन नहीं उन्हें जाना उसी जगह से है जहां वो बड़ा सा काटन पड़ा है तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते ताकि हमारे द्वारा की गई मैनस सफल हो जाए